तो दोस्तों अगर आप redmi, Poco या xiaomi का कोई भी डिवाइस यूज़ कर रहे हैं और आपके डिवाइस में जैसे कोई भी सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, चाहे वो आप MIUI 13 का अपडेट करते हो या MIUI 14 का सॉफ्टवेयर का अपडेट करते हो, अपडेट करने के बाद अगर आपके मोबाइल में इशू आना चालू हो गया है, system ui crash कर जाता है, system ui not responding लिखा हुआ नजर आता है। जब system ui वहाँ पे क्रैश करता है तो उसके बाद क्या होता है कि आपको मोबाइल पूरा वहाँ पे लैग करने लगता है, स्क्रीन ब्लैंक हो जाता है, कोई भी एप्लीकेशन देखने को नहीं मिलता है, आप अपने मोबाइल को ना रिबूट कर पाते हैं ना ऑफ कर पाते हैं, आपका सिस्टम लॉन्चर भी यहाँ पे क्रैश करना चालू कर देता है। अगर ये प्रॉब्लम आपको देखने को मिल रहा है तो आप सही वीडियो में आए हैं, क्योंकि इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि इस प्रकार के प्रॉब्लम को कैसे आप यहां पे सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिएगा, अंत तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा।
इस मोबाइल में सबसे पहले system ui not responding वाला प्रॉब्लम देखने मिला। Then यहाँ पे सिस्टम लॉन्चर क्रैश किया, अब यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन शो नहीं हो रहा और पावर बटन प्रेस करने के बाद ना मोबाइल ऑन हो रहा है ना ऑफ हो रहा है, कोई भी फंक्शन यहाँ पे वर्क नहीं कर रहा है। ये मेरे पास Redmi Note 10 Pro device है। अगर आप हाई वेरिएंट का डिवाइस यूज़ कर रहे हैं तो उसमें भी आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है। इसको कैसे सॉर्ट आउट करना है वो मैं आपको बताऊंगा। फिलहाल आप यहाँ पे देख सकते हैं पावर बटन को प्रेस कर रहा हूँ, वॉल्यूम अप बटन को प्रेस कर रहा हूँ, डाउन बटन को प्रेस कर रहा हूँ, तो फिर भी कोई भी रिस्पॉन्ड यहाँ पे देखने को नहीं मिला है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो पावर बटन को इस प्रकार से प्रेस करके रखना है, थोड़ी देर आप यहाँ पे प्रेस करके रखें। Then उसके बाद ऊपर में आपको जो वॉल्यूम अप बटन देखने को मिला इसको भी आपको यहाँ पे प्रेस करना है। ये दोनों बटन को प्रेस करना है, मी का लोगो देखने मिलेगा। Then आपको अपने मोबाइल को यहाँ पे छोड़ देना है। छोड़ने के बाद यहाँ पे रिबूट वाला ऑप्शन मिलेगा, पावर बटन को आपको यहाँ पे प्रेस करना है। Then फिर से आपको पावर बटन को प्रेस करना, आपको मोबाइल यहाँ पे रिबूट होना चालू हो जाएगा। रिबूट होने के बाद आपको नेक्स्ट प्रोसेस क्या कंप्लीट करना है वो मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं रिबूट का प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। Then आपका मोबाइल यहाँ पे ऑन हो जाएगा। ऑन होने के बाद अभी मैं यहाँ पे अपना पासवर्ड एक बार डाल लेता हूँ और जैसे पासवर्ड डालूंगा तो अभी यहाँ पे फिलहाल देख सकते हैं एप्लीकेशन वर्क कर रहा है। फिर से आपको यहाँ पे 2 मिनट या 3 मिनट के बाद फिर से ये इशू देखने मिल जाएगा। तो आपको सिंपली क्या करना है, सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने में नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद एक ऑप्शन मिलेगा ऐप्स का, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको जाना है मैनेज ऐप्स में और मैनेज ऐप्स में जाने के बाद इस प्रकार का इंटरफेस मिलेगा। ऊपर में आपको सर्च वाले ऑप्शन में जाना है और सर्च वाले ऑप्शन में जाने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है system ui. जैसे आप यहाँ पे system ui लिखिएगा, दो ऑप्शन मिलेंगे, system ui और system ui plugin. तो आपको क्या करना है, सबसे पहले system ui पे क्लिक करना है और इसका क्लियर कैच और क्लियर ऑल डाटा कर लेना है। कोई अपडेट किया है तो अनइंस्टॉल अपडेट करना है। उसी प्रकार आपको system ui plugin पे क्लिक करना है, इसका भी क्लियर ऑल डाटा कर लेना है और कोई अपडेट आया है तो उसको अनइंस्टॉल अपडेट कर ले। Then उसके बाद फिर से आपको सर्च में जाना है। यहाँ पे अब आपको यहाँ पे लिखना है सिस्टम सर्विस प्लगइन, ये ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करें। क्लिक करने इसका भी क्लियर ऑल डाटा कर ले, कोई अपडेट किया है तो उसको अनइंस्टॉल अपडेट कर ले। Then उसके बाद फिर से आपको सर्च में जाना है और इस बार आपको यहाँ पे लिखना है सिस्टम लॉन्चर।
ये ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करें। कोई अपडेट किया तो अनइंस्टॉल अपडेट करें, साथ में इसका क्लियर ऑल डाटा कर लें। ये प्रोसेस आपको यहाँ पे कंप्लीट कर लेना है। कंप्लीट करने के बाद आपको यहाँ से बैक हो जाना है और बैक होने के बाद आपको यहाँ पे होम स्क्रीन में आ जाना है। होम स्क्रीन में आने के बाद आपको यहाँ पे वेट करना है। जितने भी आपको यहाँ पे डिफॉल्ट एप्लीकेशन है वो कुछ देर में यहाँ पे शो हो जाएंगे और आप यहाँ पे देख सकते हैं एप्लीकेशन यहाँ पे शो होना चालू हो गया। नेक्स्ट प्रोसेस क्या कंप्लीट करना है, फिर से सेटिंग में जाना है, अबाउट फोन में जाना है, स्टोरेज वाले ऑप्शन में जाना है। अगर स्टोरेज 90% से फुल हो चुका है तो स्टोरेज को आपको यहाँ पे कम कर लेना है। और यहाँ पे जो आपको ऊपर में एप्लीकेशन वाला ऑप्शन देखने मिलेगा, ऐप्स देखने मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे देख लेना है कौन सा एप्लीकेशन आप यहाँ पे यूज़ नहीं कर रहे हैं और साथ में कौन सा एप्लीकेशन सबसे ज़्यादा यहाँ पे डाटा ले रहा है, सबसे ज़्यादा यहाँ पे कैच फाइल भर रहा है, उसको आप यहाँ से क्लियर कर सकते हैं, अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं, उसके डाटा को भी क्लियर कर सकते हैं। ये प्रोसेस आपको यहाँ पे कंप्लीट कर लेना है और स्टोरेज को कम करना है, रैम को कम करना है। फिर भी अगर आप यहाँ पे रैम को कम नहीं कर पा रहे हैं तो नेक्स्ट प्रोसेस कंप्लीट करने के लिए आपको नीचे जाना है, एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करना है और एक ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलेगा, वो ऑप्शन मिलेगा मेमोरी एक्सटेंशन का, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ से रैम को अपना बढ़ा सकते हैं। तो अगर एप्लीकेशन को डिलीट नहीं करना चाहते हैं तो then आप यहाँ पे रैम पे क्लिक करें। रैम पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे रिबूट कर लेना है और अपने रैम का स्टोरेज को आप यहाँ पे बढ़ा लें। बढ़ाने से क्या होगा कि आपको मोबाइल का परफॉर्मेंस यहाँ पे काफ़ी इंप्रूव हो जाएगा। अब देखिए, अगर मैं अपने मोबाइल को यहाँ पे ओपन करता हूँ तो ओपन करने के बाद अगर आप यहाँ पे देखें तो मोबाइल का स्मूथनेस काफ़ी अच्छा देखने मिलेगा, एप्लीकेशन में कोई भी क्रैश का प्रॉब्लम नहीं मिलेगा, system ui भी सही तरीके से वर्क करेगा और लॉन्चर में भी कोई इशू देखने को नहीं मिलेगा। तो जो भी इशू आपका आ रहा था, मोबाइल पूरा हैंग कर रहा था, लैग कर रहा था, वो प्रॉब्लम अब आपको यहाँ पे फेस करना नहीं पड़ेगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा हो कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर।